किसी को घर मिला तो किसी को हिस्से में दौलत आई, मैं मेरी मा का लाडला था इसलिए मेरे हिस्से में मा आई, चिड़े और गौरे का दर्ध भरी कहानी, एक लोहे का बड़ा सा बंद दर्वाजा, लगातार कोशिशों के बाद उन दोनों ने उसकी कील के पास एक छोटा सा र चिड़ा परेशान हो जाता यह सोच कर कि अब गौरये के प्रसव का समय इतने करीब आ गया है और अभी तक वे दोनों कोई घोसला नहीं बना पाए हैं। आव देखा नताव निकल पड़े तिनकों की तलाश में। कहा कहा मारे फिरे तब जाकर तिनके इकठा हो पाएं। उनका अंदाजा सही सावित हुआ। वे दो दिन उन दोनों पर बहुत भारी पड़ रहे थे। हमेशा डर बना रहता कि घर का मालिक या कोई और जीव उनके छिपा कर बनाए घोसले को नश्ट न कर दे। लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। नियत समय पर उसने अंडे दिये। अब चिड़ा और गौरया दोनों की खुशिया अपने चरम पर थी। अब समस्या थी अंडों की सुरक्षा। दोनों ने तै किया कि एक खाने का जब इंतजाम करने जाएगा तब दूसरा पहरे पे रहेगा। हालां की दोनों जानते थे कि बड़े जीवों के सामने भला उनका क्या अस्तित्व लेकिन प्रतिरोध तो कर ही सकते थे। सिलसिले वैसे ही चले जैसा उन्होंने सोचा दस बार सूरज निकलने के बाद जब अंडे फूटे तो उन दोनों की खुशी सात्वें आसमान पर थी। चारों अंडों से बच्चे सही सलामत बाहर आ चुके थे। उनके पंख तो अभी खुले नहीं थे। लिहाजा गौरिया जब कहीं दाना पाती उड़कर आती और ए उसके बाद कहीं उसे अपने लिए दाने की फिक्र होती। अब गौरिया को इंतजार था बच्चों के पर निकलने का। अकस्मात एक दिन उसके पंखों से वहां रखा रंग का एक डब्बा उलट गया और उन बच्चों के बदन के कुछ हिस्से रंगीन हो गए। गौरिय गौरिय ने इसे देखा पर कुछ कर पाना उसके वश में तो था ही नहीं। पांच-छै बार सूरज और निकला कि उन बच्चों के पंख निकलाए। उन्हे थोड़ा-थोड़ा उरना सिखाया गौरिय ने। अब बच्चे उर सकते थे। अगली सूरज की किरनों के साथ ग पंखों के मिलते ही सदा के लिए उस से दूर हो चुके थे। कभी वो प्रसव के पूर्व पलों को याद करती, कभी तिनका-तिनका चुन लाए घोसले के निर्मान को वो एक-एक दाना उनके लिए लाने की यादें उसके अंतर्मन को बींध जाती। समय के भी पंख होते है यह अपनी अविरल गती से चलता ही रहता है धान के खेत के बाहर अनाज का एक दाना गिरा देख गौरिया उड़कर वहाँ पहुँच गई आज उसे कहीं दाना नहीं मिला था बहुत भूखी थी वह उस दाने को खाने के लिए अपनी चोंच में डालने ही जा रही थी कि उसकी नजर सामने उसी दाने पर जपटते दूसरे गौरे पर गई उसने उस दाने से अपनी चोंच हटा ली दूसरी गौरे ने दाना अपनी चोंच में डाला और फुर हो गई गौरिया सूनी आखों से उसे उर्ती देखती रही क्योंकि उसने देख लिया था कि उस दूसरी गौरिये के पंकरंगे हुए थे दोस्तों आपको इस कहानी से क्या सिख मिली कॉमेंट करके जरूर बताए और ऐसे ही ज्यानवर्धक कहानिया सुनने के लिए हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए ज्यानवर्धक कहानी से साथ